जन्म कुंडली अध्ययन के क्रम में ये जो जन्म कुंडली आपके सम्मुख है, ये एक तिरपन वर्षीय महिला की है। वैसे तो इनके जीवन में सभी सुख हैं, वैवाहिक जीवन से लेकर के पुत्र सुख, संतान सुख, सभी सुख है, पर बीते कुछ दिनों से ये दो बहनें हैं, इनके पिता की जो प्रॉपर्टी है उसको लेकर के कुछ परेशानियां, चूंकि बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है, पिता ने इन लोगों को ही दे रखा है, लेकिन उसमें जो इनके चाचा हैं वो रोक लगा रहे हैं, वो इनको नहीं देने दे रहे हैं, या यूं समझ लीजिए कि पिता के असक्षम हो जाने के कारण उस पूरे की पूरी संपत्ति पर वो खुद का अपना अधिकार करना चाहते हैं। और यही कारण है जिसके चलते इनके साथ कोर्ट कचहरी से संबंधित समस्याएं चल रही हैं। इन्होंने खुद का खुद से केस कर रखा है उनके ऊपर, और इनका कहना है कि शास्त्री जी, मुझे धन की कोई कमी नहीं है, मुझे कोई समस्या नहीं है, पर पिता की इच्छा है और वो चाहते हैं, और मेरे पति भी इसमें सपोर्ट कर रहे हैं कि नहीं, अगर तुम्हारे पिता चाहते हैं तो उनके आशीर्वाद स्वरूप रखने में क्या जाता है। तो क्या मुझे वो पैतृक संपत्ति जो मेरे पिता की है मुझे प्राप्त होगी? ये परिस्थिति आई क्यों? इस तरह की स्थिति हमारे जीवन में क्यों आई? इन्होंने चंद यही दो सवाल रखे हैं अपने। आइए जन्म कुंडली के माध्यम से इन प्रश्नों का हम हल ढूंढते हैं। देखिए, ये जन्म कुंडली आपके सम्मुख है, दो नंबर से प्रारंभ हो रही है और लग्न का मालिक यानी कि दो नंबर का मालिक शुक्र लग्न में ही बैठा हुआ है। लग्नेश लग्न में, मालव्य योग लग्न में ही सिद्ध हो गया, महापुरुष योग है। अब आगे देखिए, जहां पर इस कुंडली में पांच नंबर लिखा है वहीं पर राहु और मंगल की युति, इसको अंगारक योग कहते हैं। परंतु हम अभी योग या दुर्योग की बात करें उससे पूर्व सबसे पहले यह देख लिया जाए कि पैतृक संपत्ति का जो प्रश्न इन्होंने रखा है उसके बारे में इनकी कुंडली में ग्रह बल क्या कह रहे हैं। तो पैतृक संपत्ति के लिए सबसे पहले चलिए कहां पर, जहां इस कुंडली में तीन नंबर लिखा है। तीन नंबर में बुध कैसे हैं? स्वराशिस्थ।
तो बुध के स्वराशिस्थ होने का मतलब है कि ये तो तय है कि इनको पैतृक संपत्ति प्राप्त होगी, इसमें कोई समस्या नहीं, कोई संशय नहीं। पर यह परेशानी क्यों आई? तो पैतृक संपत्ति है क्या? अचल संपत्ति, भूमि, जमीन। भूमि का मालिक कौन? मंगल। इनकी कुंडली में मंगल वैसे तो सूर्य के घर में, मित्र के घर में बैठा है, परंतु उसकी स्थिति क्या है, पोजीशन क्या है? तो राहु के साथ अंगारक योग लगा करके, साथ ही साथ इनको वर्तमान समय में गुरु की महादशा में चंद्रमा का अंतर चल रहा है और 2016 के मार्च से चंद्रमा की, गुरु की महादशा में मंगल का ही अंतर आने वाला है। अब सबसे पहले गुरु पर चलते हैं। इनकी कुंडली में देखिए, जहां पर आप ये 10 नंबर देख रहे हैं, यहीं पर गुरु और शनि, शनि यहां पर वक्री होकर के और स्वराशिस्थ भाग्य स्थान का मालिक, यानी शनि 10 नंबर का मालिक भाग्येश भाग्य स्थान में, और वो भी कैसे हैं? तो वक्री। शनि और गुरु की युति एक श्रेष्ठ स्थिति बना देती है। क्या? गुरु जहां बैठते हैं उस जगह को खराब करते हैं और शनि जहां बैठते हैं उस जगह को बना देते हैं, बढ़ा देते हैं, वृद्धि कर देते हैं। वैसे ही गुरु जहां देखते हैं उस जगह पर अपनी अमृतमय दृष्टि डाल करके उसको सफल कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, और शनि जहां देखते हैं उस जगह को खराब कर देते हैं। इनकी कुंडली में बृहस्पति वैसे तो नीच के हैं, परंतु जहां वो नीच के हो रहे हैं उस भाव का मालिक उसी भाव में बैठा हुआ है, साथ में बैठा हुआ होने के चलते नीच का बहुत बुरा प्रभाव नहीं मिलेगा। कभी भी जीवन में मैं बार-बार कहता हूं कि जब कुछ बड़ा होना हो या कुछ बेहतर होना हो तो उसके पहले समस्याएं अवश्य आती हैं। जाहिर सी बात है कि जब आजकल तो वैसे डिजिटल जमाना हो गया है, कभी हम फोटो जब खींचते हैं तो डिजिटल होता है, लेकिन एक वक्त था जब निगेटिव से फोटो बनाए जाते थे। उस निगेटिव को साफ करने के लिए कहां रखा जाता था? डार्क रूम में, अंधेरे कमरे में। या और एक दूसरे उदाहरण से समझिए, प्रातःकाल जो सुबह तीन, साढ़े तीन, ढाई बजे से तीन बजे का वक्त होता है, उस समय सबसे अंधियारी रात हो जाती है, कारण प्रकाश बहुत करीब आ जाता है। जीवन में जब भी आपको यह लगे कि समस्याएं बहुत बड़ी मात्रा में आने लगी हैं, तो समझ लीजिए कि परमात्मा कुछ अलग कराना चाहते हैं, कुछ बेहतर कराना चाहते हैं। और हमेशा एक बात याद रखिएगा, भगवान उस कुम्हार की तरह हैं जो घड़ा बनाते समय घड़े को ऊपर से ठोकता है, हाथ से थपथपाता है, परंतु कब? जब उसका एक हाथ अंदर होता है। वो जानता है कि अगर मैं अंदर हाथ न लगाऊं और ऊपर से घड़े को थपथपाऊंगा तो घड़ा कच्ची मिट्टी का है, टूट जाएगा। हमारे बनाने वाले परमपिता परमेश्वर वो भी जानते हैं कि हमारी संतति है, हमें आगे बढ़ाने के लिए या हमें सुंदर रूप देने के लिए वो थपथपाते हैं, और वो थपथपाना ही हमारे जीवन में समस्या बनकर के आती है। लेकिन ये याद रखिए कि जब वो थपथपा रहे हैं, इसका मतलब तय, ये बात तय है कि एक हाथ उन्होंने अंदर लगा दिया है, और जब एक हाथ उनका लगा हुआ है तो निश्चिंत हो जाइए, जैसे समस्या आई है वैसे चली जाएगी। तो इनकी कुंडली में यह बात तो तय है कि पैतृक संपत्ति प्रबल अवस्था में है और वो मिलेगा, उसको उस, उसे मिलने में, प्राप्त होने में रत्ती मात्र संशय नहीं। फिर समस्या क्यों आ रही थी? तो उसका कारण जैसा कि मैंने बताया कि मंगल और राहु का अंगारक योग, परंतु गुरु की महादशा में राहु का ही अंतर आ गया है। आ, माफ करिएगा, गुरु की महादशा में मंगल का अंतर इसी मार्च से शुरू होने जा रहा है। और मैं आशा करता हूं कि कोर्ट कचहरी इनकी कुंडली में उस भाव, द्वादश स्थान जहां एक नंबर आप देख रहे हैं, उस भाव का मालिक भी मंगल ही है। निश्चित रूप से विजय प्राप्त होगी। धैर्य रखने की आवश्यकता है और साथ ही साथ बेहतर प्रयास करने की आवश्यकता है। क्योंकि शनि इनकी भी कुंडली में वक्री हैं और इनकी धनु राशि होने से इनको भी साढ़े साती चल रही है, परंतु वक्री शनि साढ़े साती में बहुत नुकसान नहीं पहुंचाते। और यह तय है कि जो भी होने जा रहा है वो श्रेष्ठ होने जा रहा है और आपके पक्ष में होने जा रहा है। ये जो भी बदलाव हो रहे हैं, इस सब का मात्र एक कारण है कि आपके पक्ष में होने जा रहा है। तो आप निश्चिंत हो जाइए, चिंता नहीं, चिंतन करिए। निश्चित रूप से चिंतन ही आपके लिए श्रेष्ठ होगा। आपकी जो पैतृक संपत्ति है वो आपके पास बड़ी प्रेम से, भगवान की कृपा से बड़ी प्रेम से आपको प्राप्त होगी। हां, इसके लिए कुछ उपाय अवश्य हैं जो आपको करने चाहिए। उससे पूर्व कुंडली में और जो स्थितियां हैं उसको भी एक नजर डाल लिया जाए। सूर्य इनकी कुंडली में पराक्रम स्थान में बैठे हुए हैं, चंद्रमा के घर में बैठे हैं, तो यह भी अच्छी स्थिति है। हां, शनि की दृष्टि से कई बार सूर्य मलिन हो जाते हैं क्योंकि शनि की दृष्टि नुकसान पहुंचाता है, परंतु इनकी कुंडली में जहां शनि नुकसान पहुंचा रहे हैं वहीं पर गुरु की दृष्टि भी सूर्य पर पड़ने से उस सूर्य को जो क्षति शनि कर रहे थे वो पूर्ति हो जा रही है। सो निश्चिंत होकर के केवल आगे बढ़ने की आवश्यकता है।
मुझे तो ऐसा लगता है कि देखा जाए तो नॉर्मल वे में कोई उपाय, नॉर्मल परिस्थितियों में कोई उपाय न भी करें तो चलेगा, लेकिन चूंकि ग्रह कभी किसी को छोड़ता नहीं है और विशेष करके अगर शनि की साढ़े साती या ढैया चल रही हो तो शनि न्यायाधीश है और हमारे जीवन में हमसे, हमें भले न लगे, हम अपने से तो यही सोचते हैं कि हमसे कोई गलती नहीं हो रही है, लेकिन कब हमसे गलती हो जाए, कौन सी बात किसको बुरी लग जाए, किसका मन दुख जाए, ये हम नहीं जानते। और शनि ऐसे ही वक्त पर न्याय करते हैं, तो उससे बचने के लिए उनकी कृपा प्राप्त करें। उससे होगा ये कि शनि अपना काम करना तो नहीं छोड़ेंगे, वो न्याय करेंगे ही करेंगे, परंतु आपके ऊपर जो समस्याएं आएंगी, वो कहते हैं कि अगर तेज हवा का झोंका आया, तूफान आया, तो खुले में अगर आप खड़ा रहेंगे तो आपको नुकसान हो जाएगा, लेकिन अगर किसी घर में घुस जाएं, छुप जाएं, तो हो सकता है नुकसान हो घर का होगा, आपका नहीं होगा। तो ये पूजा पाठ, भगवान की शरणागति एक कवच के समान होता है, आप उसके भीतर सुरक्षित हो जाते हैं और थोड़ा बहुत नुकसान उस कवच का होता है जिसको आप पुनः आगे अपने फिर से पूजा पाठ से बना सकते हैं। तो मुझे लगता है कि समस्या जो है उन समस्याओं का निदान भी है। सबसे पहला निदान तो यह है कि पीताम्बरा भगवती बगलामुखी की आराधना ब्राह्मणों के द्वारा कराई जाए, साथ ही साथ बगलामुखी का अब कवच बना करके गले में धारण किया जाए। साथ ही भगवान शिव पर तेल से ब्राह्मण के द्वारा अभिषेक करवाया जाए। ध्यान में यह रखना है कि शत्रु, हालांकि यहां पर शत्रु कोई दूसरा नहीं, अपने खुद के चाचा हैं, ताऊ जी हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि उनके सद्बुद्धि के लिए कि आप अपने हिस्से को रखें, जो मेरे पिता की संपत्ति है उसे हमें छोड़ दें। तो सद्बुद्धि के लिए किस कभी भी बगलामुखी का प्रयोग कराया जाए तो वो किसी के नुकसान के लिए नहीं, क्योंकि जब हम किसी का नुकसान करेंगे तो हमारा नुकसान होना तय है। जब हम दूसरे के लिए गड्ढा खोदेंगे तो उस गड्ढे में हम खुद गिरेंगे। तो आप अवश्य बगलामुखी की शरणागति ग्रहण करिए, निश्चित रूप से उससे भी लाभ होगा। शनि की साढ़े साती निश्चित रूप से मानसिक टेंशन देगी, तो शनि की साढ़े साती के लिए श्रेष्ठ उपाय नाव के लोहे का छल्ला अगर मिल जाए तो मध्यमा उंगली में धारण करिए, हनुमान जी की आराधना करिए। शनि मंदिर अगर कहीं आसपास हो तो भगवान शनि के मूर्ति के ऊपर तेल से अभिषेक करिए, निश्चित रूप से शांति मिलेगी। अगर ये छोटे छोटे उपाय अगर किए जाते हैं तो निश्चित रूप से सफलता प्राप्त होनी तय है। तो ये थी एक तिरपन वर्षीय महिला की जन्म कुंडली जिसका मैंने आपके सम्मुख अध्ययन किया। अगर आपके भी जीवन में कोई समस्या है, चाहे वो समस्या किसी भी प्रकार की हो, हम जन्म कुंडली के माध्यम से उन समस्याओं का निदान कर सकते हैं, उस पर बैठ करके विचार कर सकते हैं और उस विचार से, उस मंथन से निश्चित रूप से कोई ना कोई परिणाम अवश्य निकलेगा और अगर परिणाम निकलता है तो उसका हल भी होगा।
पुनः मुलाकात होगी एक नई कुंडली, एक नए अध्ययन के साथ। हो सकता है वो कुंडली आप में से ही किसी एक व्यक्ति विशेष की हो। तब तक मुझे इजाजत दीजिए। नमस्कार।